आज के दोर में लोग छोटे घर में रहें या बड़े घर में या फिर 2 और 3 बी एच के फ्लैट में रहते हों किचन गार्डन लगाना काफी ज़ादा पसंद करते हैं लेकिन ज़ादा तर लोगों के किचन गार्डन में आम तोर पर धनिया, पुदीना, पालक, करीपता, कद् लोकी जैसी चीजही नजर आती हैं ऐसे कोई प्लांट शायद ही नजर आते होंगे, जो स्वाद और सहथ दोनों के नजरिये से बहतर साबित होते हों, यद कुछ लोगों को उनके बारे में पता ही नहीं होता है कि कौन से ऐसे प्लांट हैं जो हमारे किचन गार्डन में ओन तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे हर्बल प्लांट्स के बारे में बताएंगे जो खाने का स्वाथ तो आपको बढ़ाएंगे यह बढ़ाएंगे साथ में ही आपकी सिहत को दुरुस्त रखने में भी खास रोल अधा करेंगे इतना ही नहीं दोस्तों इन को लगाने से आपके किचन गार्डन की इंपोटेंस काफी ज़्यादा बढ़ जाएगी तो दोस्तों जानते हैं उन हर्बल प्लांट्स के बारे में लेकिन उससे पहले अगर आप हिमाशली हर्बल में नए हो दोस्तों तो हिमाशली हर्बल को सबस्क्राइब कर लें ताकि ऐसी इंफॉर्मिटिव वीडियो आप तक असानी से पहुंच सकें सबसे पहला हर्बल प्लांट है पार्सले शायद से आपने पार्सले के बारे में सुना भी होगा या आपने देखा भी होगा अगर आपने सुना और देखा होगा या आपने नहीं भी देखा या सुना है तब भी आपको बता देती हूं कि उसे किचन गार्डन में आप एक खास जगा दे सकते हों, क्योंकि ये विटमिन C और केसे बरपूर होता है, साथ जब आप सबजी में पार्सले का यूज करते हो, उसका उपयो करते हो, तो खाने का स्वाद और रंग दोनों को ही बढ़ा दे तो उसकी इंपोर्टन्स तो बहुत जादा बढ़ जाएगी, दूसरा हर्बल प्लांट है चाइप्स, चाइप्स को आप अपने किचन गार्डन में भी लगा सकते हो, या आपके पास किचन गार्डन नहीं है, तो आप किसी प्लांटर में या पोट में उसे असानी से लगा सकते हो, सलाग ये तोर पर इसका सेवन करने से स्वाथ तो बढ़िया ही होता है, साथ ही साथ इसको खाने से नीन भी काफी अच्छी आती है, क्योंकि चाइप्स में केलोरी की मातरा कम होती है, और विटामीन वो एंटी एक्सिडेंट काफी जादा मातरा में होते हैं, दोस् चाइप्स का मैजिक, अब तीसरा प्लांट है रोजमेरी, आप जानते ही हो दोस्तों कि रोजमेरी सेहत के लिया हाद से काफी फाइदे मंद होती है, रोजमेरी की चाइप्स में बेस्ट होती है, साथ ही साथ ये सेहत के लिए भी काफी जादा फाइदे मंद होता है, यानि कि आपकी एकागरता को बढ़ाता है इस पोधे को लगाते समय आपको सिर्फ और सिर्फ एक बात का ध्यान रखना है कि सूरज की रोसनी उसको डारेक्ट नहीं पहुंचनी चाहिए अगला हर्बर प्लांट है थाइम थाइम का पोधा जो होता है वो स्ट्यू से बनाने से लेक इस पोधिन प्राब्लम को दूर करने में काफी अच्छा रोल निभाता है अगला हरबर प्लांट है लेमन बाम lemon balm जो होता है दोस्तों वो पुदीनी की तरह ही दिखाई देता है लेकिन इसमें खुश्पू जो आती वो नीम्बू की तरह आती है जो lemon balm होता है दोस्तों उसमें फैनॉलिक कंटेंट और अंटी ओक्सिडेंट गुन होते हैं ये खाने का स्वाध बढ़ाने का काम करता है तो दोस्तों ये है कुछ ऐसे herbal plant जिसे आपने kitchen garden में असानी से लगा सकते हो जिसे आप kitchen garden नहीं है आपके पास सिर्फ और सिर्फ बालकनी है तो बालकनी में उन्हें गमलों में आप असानी से इन पोधों को लगा सकते हो साती साथ अपने खाने का स्वाध और रंगत को बढ कारते हैं ये हर्बल ब्लांट तो आप ही अपने आपको सहत मन बना के रखना चाहते हो तो इन प्लांट का रोज मर्रा की जिंदिगी में यूज कीजिए जिससे आपका शीर जोगा इन बड़ी से बड़ी बिमारी से लड़ने में सक्षम होगा दोस्तों आज की वीडियो मे मेरते हैं कल आपके साथ एक ऐसी नई हर्बल वीडियो के साथ तब तक दीजिए मुझे इजाजत धन्यवाद